Hello students, welcome to definite success Pathshala. ये ऐसी पाठशाला जो आपको 100% सक्सेस देगी, तो इसके साथ जुड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस बारे में बताइए ताकि वो यहाँ पर फ़ायदा उठा सकें। मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा आज लेकर आई हूँ class 12th Hindi core की हमारी पूरक पुस्तिका है vitan bhag 2, उसका प्रथम अध्याय है silver wedding. ये चैप्टर हमने पढ़ लिया कि किस तरीके से पीढ़ियों के अंतराल के कारण जो है एक परिवार में कई लोगों में मनमुटाव चल रहा है। और उस कहानी यानी कि ये जो कहानी हमने पढ़ी silver wedding, इसके कथानायक यशोधर बाबू, वो अपने ही, ही जो पास्ट के एक गुरु रहे हैं जो अब इस दुनिया में नहीं है, किशनदा, हाँ, उनके आदर्शों को भूल नहीं पा रहे, छोड़ नहीं पा रहे और अपने बच्चों के साथ वो घुल मिल नहीं पा रहे। यही चीज़ हमने ये इस पूरी कहानी में समझी, पढ़ लिया, देख लिया। अब फटाफट इसके NCERT solution आज हम करने वाले हैं। NCERT solutions मीन्स जो हमारी बुक है उसमें पीछे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो उन्हीं को आज करेंगे। तो बुक में इसमें दिए गए हैं 8 क्वेश्चन, आज हम इन आठों क्वेश्चंस को करने वाले हैं। चलिए देखना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास में आ रहा है, यशोधर बाबू की पत्नी समय के साथ ढल सकने में सफल होती है, लेकिन यशोधर बाबू असफल रहते हैं, ऐसा क्यों? चर्चा कीजिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसमें जो दिया गया है ना, हमने ये देखा कि उनकी पत्नी जो है उनके बच्चों के विचारों, रहन सहन, हर एक चीज़ में उनके साथ हो जाती है, लेकिन यशोधर बाबू जो हैं वो नहीं ढल सके। अब इसमें आपको अपने मत रखने हैं, चर्चा करनी है। चर्चा करने का मतलब ये नहीं है कि आप दो लोग बैठ के, मतलब आपने जब ये कहानी पढ़ी तो इसमें आपका ये थॉट क्या आया कि क्यों वो नहीं ढल सके। तो इस पूरी कहानी को पढ़ने के बाद जो हमारा थॉट आया है वो सिंपल ये है कि वो पुरानी मान्यताओं को छोड़ नहीं पा रहे, उन्हीं को सब कुछ समझ रहे हैं और नई मान्यताओं को पकड़ना चाहते हैं, लेकिन चाह कर इसलिए नहीं पकड़ पा रहे क्योंकि उन्हें अपने पुराने मूल्य बहुत ही अहम लगते हैं। लेकिन पत्नी ने क्या किया, उसे समय के साथ अपने आप को परिवर्तित किया, जो यशोधर बाबू नहीं कर पा रहे हैं। अब इनको हम लिखेंगे कैसे, देखिए। यशोधर बाबू बचपन से ही जिम्मेदारियों के बोझ में लद गए थे। बचपन में ही उनके माता-पिता का देहांत हो गया। उनका पालन पोषण उनकी विधवा बुआ ने किया। मैट्रिक होने के बाद वे दिल्ली आ गए और किशन दास जैसे कुंवारे के पास रहे। अब देखिए, ये बहुत बड़ा एक इम्पैक्ट छोड़ता है एक कि एक व्यक्ति जो बचपन में ही उसके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ आया। अब जिम्मेदारी का बोझ कैसा भाई, जब माँ बाप नहीं है तो जाहिर सी बात है उनको सपोर्ट करना, हर चीज़ समझना नहीं था। किसी और ने उनको पाला। फिर उसके बाद जब उन्होंने पढ़ाई कर ली तो जब यहाँ दिल्ली आए कि चलो अब अपने पैरों पे खड़ा हुआ जाए, ये करा जाए, तो यहाँ पर भी उनके ऊपर जिनका इन्फ्लुएंस रहा वो भी एक कंवारे व्यक्ति थे। हम्म, इस तरह वह सदैव उन लोगों के साथ रहे जिन्हें कभी परिवार का सुख नहीं मिला। ठीक है, ये चीज़ देखिए, विधवा, अब खुद उनको भी परिवार का सुख नहीं मिला यशोधर बाबू को। दूसरे कौन थी उनकी विधवा बुआ जिन्होंने उनको पाला, उनके पास परिवार नहीं था। तीसरा जो किशनदा के में आए, उनके पास भी परिवार नहीं था। वे सदैव पुराने लोगों के साथ रहे, पले बड़े। पुराने मतलब जिनके विचार बहुत पुराने थे, जो समय के साथ परिवर्तित नहीं हो रहे थे, अतः उन परंपराओं को छोड़ नहीं सकते थे। उन पर किशनदा के सिद्धांतों का बहुत प्रभाव था। इन सब कारणों से यशोधर बाबू समय के साथ बदलने में असफल रहे। दूसरी तरफ उनकी पत्नी पुराने संस्कारों की थी। वे एक संयुक्त परिवार में आई थी जहां उन्हें सुखद अनुभव हुआ। उनकी इच्छाएं अतृप्त रहीं। वे मातृ सुलभ प्रेम के कारण अपनी संतानों का पक्ष लेती हैं और बेटी ही की अंगू एक पाई पहात है। वे वो के साथ किसी मामले में दल नहीं देती हैं, साथ नहीं देती। इस प्रकार वे स्वयं को ही शीघ्र बदल लेती हैं। तो अब यहाँ पर उन्होंने क्या बताया गया, ध्यान से देखिएगा कि जो हमारी यशोधर बाबू रहे, उनके साथ बचपन से ही जो चीज़ें हुई उसकी वजह से उनके ऊपर पुराने विचारों का बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा और उन्होंने अपने आसपास उन्हीं लोगों को देखा जो पुराने विचारों के साथ थे, तो वही चीज़ उनके अंदर भी आई। तो इसलिए उन्होंने देखा कि जब हमारे जो बड़े बुजुर्ग थे उन्होंने अंतिम समय तक अपने विचारों को नहीं बदला, तो मैं भी उन्हीं के साथ चलूँगा। लेकिन इनकी पत्नी के साथ क्या था, वो जब विवाह करके आई एक संयुक्त परिवार में थी, उनकी जो इच्छाएं थी वो कहीं ना कहीं दबती रह गई कि जो वो करना चाहती थी नहीं कर पाई। क्यों? क्योंकि भाई बड़े बुजुर्ग होते हैं, एक बहू की बहुत सारी जिम्मेदारियां होती हैं, उसके चक्कर में उनकी जो इच्छाएं थी वो कहीं ना कहीं दबी रह गई। अब क्या हुआ, जब वो संयुक्त परिवार में नहीं रही, बाहर आई, बड़े बच्चे बड़े हुए, तो एक पहली चीज़ तो थी कि वो माँ है तो बच्चों का साथ देती रही। दूसरी बात ये रही कि उनकी जो इच्छाएं अधूरी रह गई थी उन्होंने अब जाकर उनको पूरा करना शुरू किया, इसलिए वो समय के साथ अपने आप को बदल पाई। चाहे वो बेटे हों या बेटियां, उन्हीं के साथ, उनके साथ रहकर उन्होंने सारी चीज़ें करी और समझी। प्रश्न संख्या दो है, पाठ में जो हुआ होगा वाक्य की आप कितनी अर्थ छवियां खोज सकते हैं या सकती हैं। जो हुआ होगा, किशन दा की मृत्यु के बारे में जब पूछा गया तो ये किसी को नहीं पता कि उनकी मृत्यु कैसे हुई, हर कोई ये बोल देता जो हुआ होगा। अब इसमें आप क्या कितने अर्थ ढूंढ सकते हैं ये लिखना। अब मैंने कुछ अर्थ यहाँ पर ढूंढे हैं, देखिए। जो हुआ होगा वाक्यांश का प्रयोग किशनदा की मृत्यु के संदर्भ में होता है। यशोधर बाबू ने किशनदा के जाति भाई से उनकी मृत्यु का कारण पूछा। अब किशनदा जो है कंवारे थे, अब वो सरकारी क्वार्टर में रहते थे, जब तक जॉब हुई वहाँ रहे, उसके बाद वो कुछ टाइम दिल्ली में रहे अलग जगह पर, लेकिन फिर उसके बाद चले गए अपने गांव और वहीं पर एक साल बाद जाने के बाद उनकी मृत्यु हो गई। अब उनको पता नहीं कि भाई उनकी मृत्यु कैसे हुई, तो उनके भाई रिश्तेदारों से पूछते हैं, जो उनके कज़न ब्रदर्स रहते हैं उनसे पूछते हैं कि भाई उनकी मृत्यु कैसे हुई, तो उन्होंने बोला कि जो हुआ होगा। जवाब दिया जो हुआ होगा, अर्थात क्या हुआ पता नहीं। इस वाक्य की अनेक छवियां बनती हैं। अब भाई अगर हमसे पूछे हाँ जो हुआ होगा, अब हम बोल देंगे जो हुआ होगा, तो आप अपने मन में कई चीज़ों को, हाँ ये भी हो सकता है वो कहीं गिर गए हों, या हो सकता है बहुत भयंकर बीमारी हो गई हो, या हो सकता है किसी ने मार दिया हो, कुछ भी बहुत सारी छवियां निकलती हैं ना। तो अब यहाँ पर क्या हम उसके कई सारे थॉट्स निकाल रहे हैं। पहला अर्थ, खुद कहानीकार ने बताया कि पता नहीं क्या हुआ। कहानीकार जो हमारे इस कहानी के मनोहर श्याम जोशी जो लेखक हैं, उन्होंने बताया कि पता नहीं क्या हुआ। दूसरा दूसरा ये अर्थ यह है कि किशनदा अकेले रहे, जीवन के अंतिम क्षणों में किसी ने उन्हें नहीं स्वीकारा, इस कारण उनके मन में जीने की इच्छा समाप्त हो गई होगी। जाहिर सी बात है, विवाह किया नहीं, कोई था नहीं, देखभाल वाला कुछ नहीं, प्रिय नहीं, तो अब जब हमें कोई साथ देने तो एक अपने अंदर से भी इच्छा खत्म हो जाती है, तो शायद वो हुआ हो। तीसरा अर्थ, समाज की मानसिकता। किशनदास जैसे व्यक्ति का समाज के लिए कोई महत्व नहीं है, वे सामाजिक नियमों के विरोध में रहे, फलतः समाज ने भी उन्हें दरकिनार कर दिया। अब उनके अपने सिद्धांत थे, सारी उम्र उन्होंने अपने सिद्धांत माने और उन्हीं के साथ वो रहे, समय के साथ परिवर्तित नहीं हुए, शायद इसलिए हो सकता है कि समाज ने उन्हें एक्सेप्ट नहीं किया और किनारे कर दिया। प्रश्न संख्या तीन है, समहाउ इम्प्रॉपर वाक्यांश का प्रयोग यशोधर बाबू लगभग हर वाक्य के प्रारंभ में तकिया कलाम की तरह करते। इस काव्यांश का उनके व्यक्तित्व और कहानी के कथ्य से क्या संबंध बनता है? समहाउ इम्प्रॉपर यानी कि कहीं ना कहीं कोई चीज ठीक नहीं है। तो अब ये आ, किस आ, है, तो इससे इन्होंने तकिया कलाम बना लिया था। अब तकिया कलाम बनाने का सबसे बड़ा कारण ये था कि वो अपने सिद्धांतों को छोड़ते नहीं थे, इस कारण उनको बदलती हुई चीज़ें पसंद नहीं आती थी, इसलिए हर चीज़ के साथ वो समहाउ इम्प्रॉपर लगा दिया करते थे। अब आपको ये बताना है कि यशोधर बाबू जो ये तकिया कलाम समहाउ इम्प्रॉपर बोलते थे, इसका इस पूरी कहानी के कथ्य के साथ क्या संबंध है और हमें जो है वो हमारे जो कथानायक हैं यानी कि यशोद यशोधर बाबू हैं, उनके व्यक्तित्व के बारे में क्या पता चलता है। यशोधर बाबू समहाउ इम्प्रॉपर वाक्यांश का प्रयोग तकिया कलाम की तरह करते हैं। उन्हें जब कुछ अनुचित लगता, हाँ, में उन्हें कई कमियां नजर आती, वे नए के साथ तालमेल नहीं बैठा पाते। यह वाक्यांश उनके असंतुलन और अव्यक्तित्व अर्थ प्रश्न करता था। मतलब कि जब उन्हें कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, समझ नहीं आता कि हम क्या, हमें नहीं तालमेल बैठा पा रहे हैं, तब वो इस चीज़ को बोल दिया करते थे। पाठ में अकथ्य स्थान पर समहाउ इम्प्रॉपर वाक्यांश का प्रयोग हुआ है।
दफ्तर में silver wedding पर हुआ है, स्कूटर की सवारी पर हुआ है, साधारण पुत्र को असाधारण वेतन मिलने पर हुआ है, अपनों से परायेपन का व्यवहार मिलने पर हुआ है, डीडीए फ्लैट का पैसा ना भरने पर हुआ है। कहाँ कहाँ पर उन्होंने ये सारी चीजें कही हैं। पुत्र द्वारा वेतन पिता को ना दिए जाने पर उन्होंने इसका प्रयोग किया है। खुशहाली में रिश्तेदारों की उपेक्षा करने पर हुआ है। पत्नी के आधुनिक बनने पर हुआ है। शादी के संबंध में बेटी के निर्णय पर हुआ है। घर में silver wedding पार्टी पर हुआ है। केक काटने की विदेशी परंपरा पर हुआ है। तो इतनी जगह उन्होंने समहाउ इम्प्रॉपर का इस्तेमाल किया हुआ है। कहानी के अंत में यशोधर बाबू के व्यक्तित्व की सारी विशेषताएं सामने उभर कर आती हैं। वे जमाने के हिसाब से अप्रासंगिक हो गए हैं। यह पीढ़ियों के अंतराल को दर्शाता है। क्योंकि हम जब पूरी कहानी पढ़ते हैं तो हमें कहीं शुरू में पहले ये लगता है कि यशोधर बाबू ही शायद अपनी फैमिली के द्वारा प्रताड़ित हैं, इसलिए वो घर नहीं जाना चाहते, कुछ नहीं। लेकिन जैसे जैसे हम उनकी फैमिली और उनके दोनों तरफ को देखते हैं तो कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच तालमेल नहीं बैठा। कहते हैं ना, एक इतनी दूरी है, एक इतनी दूरी है, ठीक है, थोड़ा आप इधर आओ, थोड़ा ये इधर आए, थोड़ा फिर आओ तो फिर आए, तो इस तरीके से एक मिलाप हो जाता है, होता है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर हुई। भाई यशोधर बाबू यहाँ थे, उनके बच्चे और पत्नी यहाँ थे। भाई थोड़े वो अपने पुराने विचारों को छोड़ते तो थोड़े ये आधुनिक से पुराने की तरफ आते। उसी तरीके से अगर थोड़ा थोड़ा करके आते तो शायद इन दोनों के बीच के इस अंतराल को मिटाया जा सकता था। लेकिन ये दोनों ही अपनी मान्यताओं को नहीं छोड़ना चाहते थे, ना उनके बच्चे और ना यशोधर बाबू। इस कारण, कारण से ये पूरा अंतराल बना हुआ था। तो ये उनके व्यक्तित्व की झलक मिलती है। क्यों? क्योंकि ये पूरी, अब ऐसा व्यक्ति जो अपने विचार, अपने थॉट्स में बदलाव नहीं कर सके, वो कहीं ना कहीं एक समय जाकर लोगों से अपना बैर करा ही लेता है, क्योंकि समय बदलता रहता है, चीज़ें बदलती रहती हैं। इसलिए समय के साथ हमें अपने नियमों, अपनी सोचों को उस हिसाब से ढालना पड़ता है। प्रश्न संख्या चार है, यशोधर बाबू की कहानी को दिशा देने में किशनदा की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। आपके जीवन को दिशा देने में किसका महत्वपूर्ण योगदान है और वो कैसे? भाई किशनदा जो हैं वो यशोधर बाबू के लिए एक प्रेरणा रहे। उनकी हर एक बात, हर एक चीज़ को उन्होंने अपने आप में उतारा। उसी तरीके से हमारे जीवन में भी कोई ना कोई प्रेरणा स्रोत होता है, हम भी उसको देखकर बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। तो उसी तरीके से आपके जीवन में कोई ना कोई ऐसा व्यक्तित्व रहा होगा, तो आप उसके बारे में यहाँ पर लिखेंगे। तो यहाँ पर आपको लिखना है, आप पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं कि आपके जीवन में वो प्रेरणा स्रोत कौन रहा है। आपके पिता हो सकते हैं, माता हो सकती है, कोई टीचर हो सकता है, कोई बड़ा भाई बहन हो सकता है, दादा दादी, नाना नानी, कोई भी आपके जीवन के प्रेरणा स्रोत हो सकते हैं। तो उनको आप यहाँ पर लिखेंगे और कैसे हैं वो प्रेरणा स्रोत, ये भी रीज़न देंगे। किस तरीके से लिखेंगे देखिए, मेरे जीवन को दिशा देना में सबसे महत्वपूर्ण योगदान मेरे गुरुओं का रहा।
उन्होंने हमेशा मुझे यही शिक्षा दी कि सत्य बोलो। सत्य बोलने वाला व्यक्ति हर तरह की परेशानियों से मुक्त हो जाता है, जबकि झूठ बोलने वाला अपने ही जाल में फंस जाता है। उसे एक झूठ छुपाने के लिए सैकड़ों झूठ बोलने पड़ते हैं। अपने गुरुओं की इस बात को मैंने हमेशा याद रखा। वास्तव में उनकी इसी शिक्षा ने मेरे जीवन की दिशा बदल दी। तो अब समझ में आया कि आपके जीवन में अगर कोई व्यक्ति रहा है तो उसको आप मेंशन करोगे और वो क्यों आपके जीवन का प्रेरणा स्रोत है और आपने उसके अंदर क्या ऐसी खूबी देखी कि आपने उसे अपनाया, ये भी आप मेंशन करेंगे। प्रश्न संख्या पांच है, वर्तमान समय में परिवार की संरचना स्वरूप से जुड़े आपके अनुभव इस कहानी में कहाँ तक सामंजस्य बिठा पाते हैं। ध्यान दीजिए, ये प्रेजेंट टाइम की बात कर रहा है। वर्तमान समय में परिवार की संरचना यानी कि परिवार का जो बनावट होती है, भाई किसी का परिवार बड़ा है छोटा है, उनकी सोच है, ये सारी चीज़ें। स्वरूप से जुड़े आपके अनुभव इस कहानी में कहाँ तक, मतलब आप जैसा परिवार सोचते हैं, जो चीज़ें हैं वो आपके सामने जो ये परिवार प्रस्तुत किया गया है यशोधर बाबू का, उसके साथ आप किस तरीके से सामंजस्य बिठाते हैं। इस कहानी में दर्शाए गए परिवार के स्वरूप और संरचना आज भी लगभग हर परिवार में पाई जाती है, क्योंकि देखिए अगर एक परिवार में दो या तीन पीढ़ियां रह रही हैं तो उनकी सोच में कहीं ना कहीं फ़र्क आएगा। अब ऐसे ही आप देख लो, आपकी अपनी सोच में और आपके माता-पिता की सोच में कहीं ना कहीं ये चीज़ें फ़र्क हैं। आप किसी चीज़ को दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हो और वो अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग देखते हैं, लेकिन हमेशा इस बात को लेकर मतभेद हो ये ज़रूरी नहीं है। आप उनके पॉइंट ऑफ व्यू को समझिए और अपने पॉइंट ऑफ व्यू को उन्हें समझाने की कोशिश कीजिए। देखिए उनकी जो सोच है, जो सारी चीज़ें हैं, वो उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बनी हुई हैं, तो वो कभी भी आपका बुरा नहीं चाहेंगे, है ना, ऐसे ही होता है ना। तो ये हर परिवार में कहीं ना कहीं हमें मौजूद मिलता है। संयुक्त परिवार प्रथा समाप्त हो रही है। पुरानी पीढ़ी की बातों या सलाह को नई पीढ़ी सिरे से नकार रही है। हमें नहीं एक्सेप्ट करना, आप बहुत पुराने विचारों के, ये कथन आज की युवा पीढ़ी की जबान पर रखा हुआ है। नए युवा कुछ नया करना चाहते हैं, परंतु बुजुर्ग परंपराओं के निर्वाह में विश्वास रखते हैं। वो कुछ नया करना चाहते हैं, लेकिन आप लोग क्या हैं, कुछ नया करना चाहते हैं कि नहीं, हम इन पुराने विचारों को नहीं मानेंगे। हम्म, लेकिन आप अपनी पर जो वो चाह रहे हैं वो भी करो और जो आप चाहते हो वो भी करो। अगर वो कहते हैं कि हाँ भाई हमें अपनी परंपराएं निभानी है, पूजा पाठ अर्चना जो नियम फॉलो करने वो करो, लेकिन साथ साथ अगर जो आप करना चाहते हो वो भी करो, तो उनको कोई आपत्ति नहीं होगी। यशोधर बाबू की तरह आज का मध्यवर्गीय पिता विवश है। वह किसी विषय पर अपना निर्णय नहीं दे सकता। माताएं बच्चों के समर्थन में खड़ी नजर आती हैं। आज बच्चे अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने में अधिक खुश रहते हैं। वे आधुनिक जीवन शैली को ही सब कुछ मानते हैं। लड़कियां फैशन के अनुसार वस्त्र पहनती हैं। यशोधर बाबू की लड़की उसी का प्रतिनिधि है। अतः यह कहानी आज लगभग हर परिवार की है कि आधुनिकता लोगों में आ रही है, पुरानी लोगों की सोचों को हम समझ कर नहीं सिरे से नकार देते हैं, ये भी गलत है। उनको भी समझना हमारे लिए ज़रूरी है।
प्रश्न संख्या छह है, निम्नलिखित में से किसे आप कहानी की मूल संवेदना कहेंगी या कहेंगी और क्यों? भाई ये कहानी जो हमने पूरी पढ़ी है इसकी मूल संवेदना क्या निकल कर आ रही? तीन ऑप्शन दिए गए हैं, देखें क्या है। पहले, हाशिए पर धकेले जाते मानवीय मूल, पीढ़ी अंतराल या पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव। अगर हम इसकी मूल संवेदना देखें तो हमें जो है ये पीढ़ी अंतराल ही दिखता है। अब इसको कैसे डिटेल में इसका आंसर देंगे? मेरी समझ में पीढ़ी अंतराल ही silver wedding शीर्षक कहानी की मूल संवेदना है, क्योंकि इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ जो जनरेशन गैप है वही सबसे बड़ी विडंबना इस कहानी की निकल के आ रही है। यशोधर बाबू और उसके पुत्रों में एक पीढ़ी को अंतराल है, इसी कारण यशोधर बाबू अपने परिवार के अन्य सदस्यों के साथ सामंजस्य नहीं बिठा पाते हैं। यह सिद्धांत और व्यवहार की लड़ाई है। यशोधर बाबू सिद्धांतवादी हैं तो उनके पुत्र व्यवहारवादी हैं, मतलब वो जो चीज़ें व्यवहार में लाई जाती हैं उसको मानते हैं, लेकिन वो अपने पुराने सिद्धांतों को मान रहे हैं यशोधर बाबू। आज सिद्धांत नहीं, व्यवहारिकता चलती है। यशोधर बाबू के विचार पूरी तरह से पुराने हैं जो नई पीढ़ी के साथ कहीं भी तालमेल नहीं रखते हैं। पीढ़ी का अंतराल और उसके विचारों का अंतराल यशोधर बाबू और उसके परिवार के सदस्यों में वैचारिक अलगाव पैदा कर देता है। अब कारण यह है कि जो यशोधर बाबू हैं वो अपने पुराने सिद्धांतों को नहीं छोड़ पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं छोड़ पा रहे हैं, और जो नई है वो व्यवहारवादी है। अब इसमें एक छोटी सी एक आया था कि यशोधर बाबू ये चाहते थे कि दूध लेने उनके बेटे जाएं, ये मना कर दें कि बाबा आप मत जाओ, हम लोग चले जाएंगे, आप घर पे आराम करो। लेकिन ये एक सिद्धांत था पुराने जमे ज़माने के लोगों में यही होता था कि जब उनके बच्चे बड़े हो जाते थे तो उनके सारे कामों को अपने ऊपर ले लिया करते थे। ये भी एक इज्जत करने का तरीका था बिल्कुल भी। लेकिन आज के साथ ये समय बद, समय बदला तो ये सारी चीज़ें बदली। आज हम क्या कहते हैं कि बुजुर्गों से सारे काम नहीं छुड़वाने चाहिए। क्यों? क्योंकि जैसे ही वो सारे काम छोड़ेंगे वो सुस्त हो जाएंगे, बेड पर बैठ जाएंगे और धीरे-धीरे उनके जो पूरे शरीर की मशीनरी है वो वर्क करना बंद कर देगी और वो बीमार से बीमार, उनके पास और ज़्यादा बीमारियां जकड़ती जाएंगी। ठीक है ना, ये सोच है। आज के लोगों की व्यवहारवादी सोच ये है कि नहीं, आपके हाथ पैर जब तक चल रहे हैं आपको कार्य करना चाहिए। ये हम इसलिए नहीं कह रहे कि हम आपकी बेइज्जती कर रहे हैं, हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमें आपसे प्यार है और हम ये चाहते हैं कि आप ज़्यादा समय तक हमारे साथ रहें। तो ये देखिए, यहाँ पर सिर्फ एक सोच का फर्क था, है ना। तो यही सोच अगर बात करके समझाई जाती तो शायद यशोधर बाबू भी समझ जाते और बच्चे अपना पॉइंट ऑफ व्यू सिद्ध कर पाते कि हम इज्जत से ज़्यादा कहीं आपका साथ अपने साथ ज़्यादा समय तक चाहते हैं, इसलिए हम ये चाहते हैं कि आप दूध लेने ज़रूर जाइए, ठीक है ना। तो यही अंतराल जो है वो इसमें मेन ये अंतराल सबसे ज़्यादा इसलिए बढ़ता है क्योंकि कम्युनिकेशन नहीं होता है दोनों पीढ़ियों के बीच में। जितना आप कम्युनिकेशन रखेंगे ये अंतराल उतना कम होता जाएगा। अगर आपके घर में भी ऐसा हो रहा है तो आप बात करिए, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखिए और उनके पॉइंट ऑफ व्यू को समझने की कोशिश कीजिए। हम्म, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें क्या है। अपने घर और विद्यालय के आसपास हो रहे उन बदलावों के बारे में लिखें जो सुविधाजनक और आधुनिक होते हुए बुजुर्गों को अच्छे नहीं लगते। अच्छा ना लगने का कारण भी बताइए। देखिए, आजकल के आधुनिक समय में बहुत सारे हमारे जीवन में बदलाव हो रहे हैं जो हमारे बुजुर्गों को पसंद नहीं आते। अब इनमें सबसे बड़ी जो ना पसंद आने वाली चीज़ है वो है मोबाइल, जो उन लोगों को सिरे से नहीं अच्छी लगती। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं तो उनके बारे में आपको लिखना है। देखिए क्या है, हमारे घर और विद्यालय के आसपास निम्नलिखित बदलाव हो रहे हैं जो बुजुर्ग पसंद नहीं करते। पहला है युवाओं द्वारा मोबाइल का प्रयोग करना। आजकल बच्चे, हर बच्चों के हाथ में मोबाइल है, ये बुजुर्गों को पसंद नहीं आता। अब उनके पसंद ना आने का कारण सबसे पहले देखिए कि आप लोग एक अपनी उस क्या कहते हैं, इतने ज़रा सी दुनिया में कैद होकर रह जाते हो। आपके आसपास दुनिया में बहुत कुछ है, आप उसको उससे नहीं सीखते हैं, आप अपने आसपास के लोगों के साथ कट जाते हैं, ठीक है ना, इसलिए उन्हें ये सारी चीज़ें। और दूसरा, वो हमारे शरीर को तो नुकसान पहुंचा ही पहुंचा रहा है, हम सब जानते हैं, तो उनका इस चीज़ से चिढ़ना अच्छा है। लेकिन आप इसको कैसे कर सकते हो, आप जितनी ज़रूरत है उतना इस्तेमाल करो, हर समय उसमें घुसे मत रहो। नेक्स्ट आते हैं, युवाओं द्वारा पैदल ना चलकर तीव्र गति से चलाते हुए मोटरसाइकिल या स्कूटर का प्रयोग करना। अब ये भी उनका सही है, भाई हम जितना चलेंगे उतना हमारी सेहत अच्छी रहेगी। बहुत लॉन्ग डिस्टेंस है तो आप इन व्हीकल्स का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन कम डिस्टेंस के लिए आप अपने पैरों का इस्तेमाल करिए और ओवर स्पीडिंग मत करिए। नेक्स्ट है, लड़कियों द्वारा जीन्स व शर्ट पहनना। जीन्स और शर्ट पहनना आधुनिकता है, लेकिन उसे किस तरीके से पहना जा रहा है इसमें भी फ़र्क है। जीन्स बहुत सारे लोग पहनते हैं, जो कुछ लोग ऐसे पहनते हैं जो देखने में बुरा लगता है, कुछ ऐसे पहनते हैं जो सोबर लगता है। ये आप पर डिपेंड है कि आप किस तरीके से पहनना चाहते हो। लड़के लड़कियों की दोस्ती व पार्क में घूमना, फ्रेंडशिप अलग होती है और एक अलग इनोसेंस जो है वो गलत होता है, ठीक है। तो ये फ़र्क आप लोगों को अच्छे से समझ में आता है। खड़े होकर भोजन करना बहुत ही गलत आदत है, शरीर को बहुत नुकसान पहुंचाता है। ये अगर आप करते हो तो बिल्कुल नहीं करो, और वो अगर चिढ़ते हैं बुजुर्ग तो वो सही कहते हैं। तेज आवाज़ में संगीत सुनना, ये हमारे कानों के लिए बहुत नुकसानदेह होता है। बुजुर्ग पीढ़ी इन सभी परिवर्तनों का विरोध करती है। उन्हें लगता है कि ये हमारी संस्कृति के खिलाफ है। कुछ सुविधाओं को वे स्वास्थ्य की दृष्टि से खराब मानते हैं तो कुछ उनकी परंपरा को खत्म कर रहे हैं। महिलाओं और लड़कियों को अपनी सभ्यता व संस्कृति के अनुसार आचरण करना चाहिए, ऐसा उनका मानना है। देखिए, हम अपनी, हमारी जो भी संस्कृति है अगर हम उनको समझें, उनका भी पालन करें, आधुनिकता को भी अपनाएं, बहुत अच्छा है। आधुनिकता सोच में हो ये ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि पहनावे में तो आधुनिकता ले आए मगर सोच में नहीं लेकर आए तो ये भी गलत है। थोड़ा सा समझने के साथ साथ हम सारी चीज़ों को समझ सकते हैं।
प्रश्न संख्या आठ है, यशोधर बाबू के बारे में आपकी क्या धारणा बनती है? दिए गए तीन कथनों में से आप जिसके समर्थन में हैं अपने अनुभव और सोच के आधार पर उनके तर्क दीजिए। यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं और हमें बताना है कि हम यशोधर बाबू के बारे में अपनी धारणा इन्हीं तीनों में से किसी एक के ऊपर डिपेंड करेंगे। पहला है, यशोधर बाबू के विचार पूरी तरह से पुराने हैं और वे सहानुभूति के पात्र नहीं हैं। दूसरा है, यशोधर बाबू में एक तरह का द्वंद्व है जिसके कारण नया उन्हें कभी-कभी खींचता तो है पर पुराना छोड़ता नहीं, इसलिए उन्हें सहानुभूति के साथ देखने की ज़रूरत है। तीसरा है, यशोधर बाबू एक आदर्श व्यक्तित्व हैं और नई पीढ़ी द्वारा उनके विचारों को अपनाना ही उचित है। तो यहाँ पर जो कथन हमें सही लगता है वो है खा। क्या है? यशोधर बाबू में एक तरह का द्वंद्व है। द्वंद्व मतलब होता है एक तरह का लड़ाई, खिंचाव। हमारे पास दो मत हैं और हम डिसाइड नहीं कर पाते हम इधर जाएं या उधर जाएं, जिनके कारण नया उन्हें कभी-कभी खींचता तो है पर पुराना छोड़ता नहीं, इसलिए वो सहानुभूति के साथ देखने की ज़रूरत है। इसका आंसर देखिए हमें तर्क के साथ देना है। अगर हमने ये मत लिया है तो इसका तर्क क्या है ये हमें देना पड़ेगा। यशोधर बाबू के बारे में हमारी यही धारणा बनती है कि यशोधर बाबू में एक तरह का द्वंद्व है जिसके कारण नया उन्हें कभी-कभी खींचता है पर पुराना छोड़ता नहीं, इसीलिए उन्हें सहानुभूति के साथ देखने की ज़रूरत है। यद्यपि वे सिद्धांतवादी हैं तथापि व्यवहारिक पक्ष भी उन्हें अच्छी तरह मालूम है। सिद्धांतवादी हैं लेकिन व्यवहारवादी पक्ष भी वो अच्छी तरह नॉलेज रखते हैं, लेकिन सिद्धांत और व्यवहार के इस द्वंद्व में यशोधर बाबू कुछ भी निर्णय लेने में असमर्थ हैं, क्योंकि वो समझ नहीं पा रहे हैं कि वो किसकी तरफ जाएं, सिद्धांत की तरफ या व्यवहार की तरफ, और वो इसी द्वंद्व में खिंचते हुए रह जाते हैं, निर्णय नहीं ले पाते हैं। उन्हें कई बार तो पत्नी और बच्चों का व्यवहार अच्छा लगता है तो कभी अपने सिद्धांत। इस द्वंद्व के साथ जीने के लिए मजबूर हैं। उनका दफ्तरी जीवन जहां सिद्धांतवादी है वहीं पारिवारिक जीवन व्यवहारवादी है। दोनों में सामंजस्य बिठा पाना उनके लिए लगभग असंभव है, इसीलिए उन्हें सहानुभूति के साथ देखने की जरूरत है। तो इस तरीके से इस मत का आप तर्क, कोई जो भी मत आप लोगे उसका तर्क देना आपके लिए पहले ज़रूरी होता है। देखिए जब तर्क आपसे पूछा जाए तो उसे हमें खुलकर देना भी पड़ता है। तो इस तरीके से हमने अपने ये class 12th का वितान बुक का पहला अध्याय के NCERT solution कर लिए। अभी इसके कई और स्वरूप हमारे सामने बाकी हैं। तो एक नया स्वरूप जो है, जो हमारे अब एग्जाम्स में पूछे जाने लगा है, वो है बहुविकल्पीय प्रश्न। तो हमारा अगला जो वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी मैं, वो रहेगा बहुविकल्पीय का। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.